नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। जूनियर के सुपर टेट के लिए जैसे कि हम आपको प्रैक्टिस करा रहे हैं अलग-अलग प्रश्नों की, इससे पहले हमने कल देखी थी आपके विज्ञान के विषय की मैराथन के रूप में प्रश्नों की प्रैक्टिस। यदि आप विज्ञान के प्रश्न देखना चाहते हैं, साइड में आई बटन में आपको वीडियो में दे दूँगा। आज हम देखेंगे इसी प्रकार हिंदी के जो है वो प्रश्न, जहाँ पर अलग-अलग प्रश्न, उसका जो एक्सप्लेनेशन है उसको भी हम साथ में जानते चलेंगे, क्योंकि आपकी चॉइस जो है वो हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत में है। अगर आपने हिंदी विषय का चुनाव किया तो यहाँ से प्रश्नों की प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। और वैसे भी हिंदी एक ऐसा विषय है जो कि आप देखेंगे प्रत्येक पेपर में पूछा जा रहा है, तो आप किसी भी अन्य पेपर की भी तैयारी कर रहे हैं तो भी इन प्रश्नों की प्रैक्टिस कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आपका है कि चिरंतन शब्द का विलोम निम्नलिखित में से कौन सा जो है वो होगा? तो सनातन, अविच्छिन्न, शाश्वत या फिर नश्वर। रीड का पेपर भी आपका है, जिसने भी फिल किया होगा तो वहाँ से भी उसके लिए हेल्प फिल होगा। यूपी टेट का भी आगे पेपर होगा तो उसमें भी हिंदी, यानी हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो सभी में आता है। तो चलिए बात करते हैं फिर आंसर की। इन चारों ऑप्शन में कौन सा सही होगा? तो आप क्या कहेंगे? दूसरा वाला आपका ऑप्शन अविच्छिन्न जो है वो सही होगा। चिरंतन शब्द का जब आपसे विलोम शब्द पूछा जाए तो अविच्छिन्न जो है वो होता है। दूसरा आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। प्रश्न आपके थोड़े से कठिन लेवल के आएँगे क्योंकि जूनियर का आप पेपर दे रहे हैं, तो ऐसे ही जैसा अब ये प्रश्न आया है कौन सा गलत है कौन सा सही है, ऐसे ही टाइप के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। तो बताना है आपको इन चारों में से कौन सा जो है वो गलत है। अब चार ऑप्शन भी दे रखे हैं। पहला कह रहा है रास्ता नापना, आकलन करना, रग जग रग रग जानना यानी कि अच्छी तरीके से परिचित होना, लोहा लेना मतलब सामना करना, शैतान के कान काटना, बहुत चतुर होना। तो आपको इनमें से गलत जो है वो छांटना है, कौन सा जो है वो होगा। तो ऑप्शन 1 2 3 4 में से कौन सा जो है वो सही होगा। चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो पहला वाला ही गलत है, आपको स्पष्ट समझ में आ रहा है कि रास्ता नापने का मतलब ये कतई नहीं होता है कि आकलन करना। रास्ता नापना का अगर वैसे आप नॉर्मल कहते हैं कि चले जाने के संदर्भ में, और अगर एक्चुअल अर्थ भी आपसे लिखने को आए तो रास्ता नापने का आप यही मुहावरे का अर्थ लिखेंगे, चले जाना। तो आकलन करना कतई नहीं होगा। बाकी तीनों बिल्कुल सही हैं। रग रग जानना भी ध्यान रखिए, अच्छी तरीके से परिचित कहते नहीं हम उसकी रग रग से वाकिफ हैं, तो वो आपका वहां पर हो जाता है। लोहा लेना होता है किसी से सामना करना, बहुत से ऐसे जैसे कि भारत पाकिस्तान का युद्ध हो रहा है या कोई क्रिकेट मैच हो रहा है, तो लोहा लेने के संदर्भ में आपका बहुत आप यूज भी करते हैं। और शैतान के कान काटना का होता है बहुत चतुर होना। तो केवल चीजों को ये मत देखिए आंसर क्या सही है, बाकी जो ऑप्शन है उनको भी याद करते हुए चलिए। अगला प्रश्न कह रहा है लोकोक्ति और उसके अर्थ के जोड़े के में कौन सा जोड़ा गलत है। अभी हमने मुहावरा देखा, यहाँ लोकोक्ति पूछी गई है, हालाँकि पूछा यहाँ पर भी गलत गया है। तो जल्दी से बताइए, छाटिए कौन सा यहाँ पर गलत होगा। आंख का अंधा नाम नयन सुख का कह रहा है कि नाम के प्रतिकूल कार्य करना, तो ये तो पहला तो बिल्कुल आपका सही है, आपको भी समझ में आ रहा होगा। दूसरा कह रहा है कि अकल बड़ी या भैंस, तो इसका होता है बल की अपेक्षा बुद्धि अधिक शक्तिशाली होती है।
बिल्कुल सही लग रहा होगा आपको। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे कह रहा है कि अपना दोष ना मानकर दूसरों पर मरना, ये भी आपका सही ही आप देखते हैं। और आखिरी है आ बैल मुझे मार, जो कि है बैल को मारना। तो अब आपको आसानी से साटने में समझ में आ रहा होगा कि इन चारों में कौन सा गलत है। तो बिल्कुल चलिए बात कर लेते हैं आंसर की। तो आपका चौथा वाला ही बिल्कुल यहाँ पर सही होगा, जो कि आपका जोड़ा जो है वो गलत है। आ बैल मुझे मार का अर्थ बैल को मारना बिल्कुल नहीं होता है, इसका अर्थ होता है जो मुसीबत है उसको आमंत्रित करना, समस्या को आमंत्रित करना, उसके संदर्भ में भी आप बोल सकते हैं। तो आपका चौथा वाला बिल्कुल सही होगा, यानी कि चौथा वाला जो ऑप्शन है वो सही होगा, क्योंकि आपसे गलत जो है वो पूछा गया था। तो बाकी सभी तो सरल हैं, वो आपको याद भी होंगे। चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ। और लाइव टाइमिंग जिसको नहीं पता है उसको मैं बता दूं, शाम के आठ बजे की लाइव टाइमिंग है और साथ ही साथ एक लाइव टाइमिंग दोपहर के तीन बजे की भी है। तो दोनों ही समय पर लाइव आकर भी वीडियो देख सकते हैं। ये जो वीडियो देख रहे हैं वो आप शाम के आठ बजे लाइव देख रहे हैं। तो चलिए देखते हैं प्रश्न अगला, उड्डयन के संधि विच्छेद का सही विकल्प आपको कौन सा होगा बताना है। इस प्रकार के प्रश्न जब भी आएंगे तब भी आप देखेंगे संधि विच्छेद में हमेशा उत करके ही आता है, इस टाइप के बहुत पूछे जाते हैं। तो आपका तीसरा वाला ऑप्शन बिल्कुल जो है वो सही होगा, उत प्लस उड्डयन। वैसे तो रूल रेगुलेशन भी होते हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप कह सकते हैं कि जब व्यंजन संधि के नियम के अनुसार जो ता होता है उसके बाद अगर आपका टा आता है, ता के बाद अगर टा या आपका डा आता है तो क्या होता है, जो ता होता है वो क्रमशः टा या डा जो है हालत में उसमें बदल जाता है। अब जैसे उड्डयन की बात करें तो उत प्लस डयन जो है यहाँ पर जो ता है वो डा में परिवर्तित हो गया है। उसी प्रकार उड्डयन जो है आपका ता का भी हो गया। यही चीज यहाँ पर मैंने रूल रेगुलेशन के अकॉर्डिंग भी बताया। पर क्या होता है ना कि इसी टाइप के ही पूछे ही जाते हैं, तो एज it is आप ये भी ध्यान रखिएगा। बाकी उच्च प्लस डयन ये सभी नहीं होंगे। अगला देख रहे हैं प्रश्न की निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द आपको छांटना है। बताइए, दृष्टा, रचयिता, सुसुप्त, सृष्टा, इस टाइप से चार चीजें लिखी हुई हैं, इसमें से कौन सा शुद्ध वर्तनी वाला जो है वो शब्द है। यहाँ पर शुद्ध छांटना है। तो दृष्टा, रचयिता, रचयिता तो बहुत बार यूज भी होता है, तो बिल्कुल गलत लिखा हुआ है, ये आपको यहाँ से समझ में आ रहा होगा। और सुसुप्त और सृष्टा करके भी लिखा हुआ है, तो सुसुप्त भी आपका बिल्कुल गलत लिखा है। और जब ये भी गलत है, ये भी गलत है, दृष्टा और सृष्टा में आपको कौन सा समझ में आ रहा है, तो आप क्या कहेंगे कि ये जो दृष्टा है यही आपका जो है वो शुद्ध शब्द है, पहला वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, सृष्टा भी गलत लिखा हुआ है।
चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ, जो कि पूछा गया है चौराहा में जो है वो कौन सा समास होगा? तत्पुरुष समास होगा, बहुव्रीहि होगा, द्विगु होगा, कर्मधारय होगा। बहुत ही आसान सा प्रश्न है, काफी बार रिपीट होता है, उम्मीद करते हैं कोई गलत नहीं करेगा। तो चलिए से जल्दी से बताइए कि चौराहा जो है इसमें कौन सा जो है वो समास होगा। तो आंसर की बात करते हैं तो आप क्या कहेंगे? बिल्कुल आपका तीसरा ऑप्शन द्विगु समास सही हो जाएगा। जब भी संख्यावाची शब्द होता है वहां पर द्विगुवाचक समास होता है। क्या होता है परिभाषा? जिस समस्त पद का पूर्व पद संख्यावाचक विशेषण होता है वही आपका द्विगु समास होता है। अब एग्जाम्पल में आपका चौराहा हो गया, तिराहा हो गया, ये सब आप बता सकते हैं। अच्छा, समास विग्रह क्या होगा चौराहा का? तो आप क्या कहेंगे? चार राहों का समूह। तो इसमें पूर्व पद क्या है? संख्यावाचक है, तो आपका द्विगु समास का एग्जाम्पल हो जाएगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि अंदर अंदर कढ़ाई में गुड़ पकना, इसका अर्थ क्या है? देखिए थोड़ा सा लेवल वाला पूछा गया है जो आपने नहीं सुना होगा, हो सकता हो किसी ने सुना भी हो कि गुप्त मंत्रणा होना, अपने में सीमित होना, ज्ञान होना या काम ना आना। एक चीज का जब हमेशा ध्यान रखिए कि जब मुहावरे लोकोक्ति पूछी जाती हैं और उसमें वही एग्जैक्ट अर्थ वाला ही ऑप्शन कोई दे रखा हो तो ध्यान दीजिए वो उत्तर नहीं होता है। जैसे कि यहाँ पर लिखा है कि अंदर अंदर कढ़ाई में गुड़ पकना, तो यहाँ पर कह रहा है ज्ञान होना, काम ना आना, तो ऐसे अर्थ लिखे हो यानी ऑप्शन में यहाँ तो वैसे नहीं लिखा है, लिखा हो कि गुड़ कच्चा रह जाना, इस टाइप से, मतलब कि जो यहाँ पर लोकोक्ति मुहावरे में ही दे रखा हो उसी से रिलेटेड अगर ऑप्शन हो तो वो नहीं सही होता है। चलिए अब बात करते हैं आंसर की। तो पहला वाला आपका ऑप्शन गुप्त मंत्रणा होना बिल्कुल सही होगा जब आपसे पूछा जाए अंदर अंदर कढ़ाई में गुड़ पकना का अर्थ, तो गुप्त मंत्रणा होना आपका सही हो जाएगा। अगला देखते हैं आपका कि किस समास में कोई पद प्रधान ही नहीं होता। बताइए इन चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा? अव्ययीभाव समास, बहुव्रीहि समास, द्विगु समास, तत्पुरुष समास, कि किस समास में कोई पद प्रधान नहीं होता। सभी आपको मैंने डेफिनेशन काफी बार बताई है कि किसमें अन्य पद प्रधान होता है, किसमें दोनों पद होते हैं। इन चारों ऑप्शन में से बताना है आपको कौन सा सही होगा। बात करते हैं चलिए आंसर की, तो आप कहेंगे दूसरा वाला ऑप्शन बहुव्रीहि समास बिल्कुल सही होगा कि जिस समास में कोई पद प्रधान नहीं होता या दोनों पद मिलकर किसी तीसरे पद की ओर संकेत करते हैं वही तो होता है आपका बहुव्रीहि समास। जैसे कि लंबोदर का आप समास विग्रह करते हैं तो क्या कहते हैं? लंबा है उदर जिसका अर्थात गणेश। तो जहां पर क्या बात हो रही है कि कोई तीसरा पद, कोई अन्य पद प्रधान हो या कोई पद प्रधान नहीं हो, इस तरीके से भी आप इसी सेंटेंस को कह सकते हैं, तो वो आपका बहुव्रीहि समास हो जाएगा। यहाँ पर जो लंबा होगा वो पूर्व पद हो जाएगा, यानी जो मैंने लंबोदर वाला आपको बताया अभी एग्जाम्पल, और उत्तर जो पद है उदर हो जाएगा और दोनों पद मिलकर तीसरे पद गणेश की ओर संकेत कर रहे हैं तो बहुव्रीहि समास आपका हो जाएगा। अगला है कि स्वर जो है वो किसका भेद है? समास का है, वर्ण का है, संधि का है या फिर लिंग का है? तो बताना है आपको इन चारों ऑप्शन में से कौन सा जो है वो सही होगा। स्वर जो है वो किसका भेद है? तो ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से कौन सा जो है वो सही होगा? चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की। तो आप क्या कहेंगे, स्वर इनमें से किसका भेद है? तो संधि का भेद है, क्योंकि संधि जो है उसके तीन भेद होते हैं। कौन कौन से? एक आपका होता है स्वर संधि, एक होता है आपका व्यंजन संधि और तीसरा होता है आपका विसर्ग संधि। अच्छा, यहाँ पर इस टाइप से लिखा गया था स्वर व्यंजन के संदर्भ में, तो हो सकता हो कंफ्यूज हो जाए कि यहाँ स्वर लिखा है क्योंकि संधि नहीं जोड़ा गया ना, ये खाली लिख दिया गया स्वर किसका भेद है। तो इस चीज को समझिए कि स्वर व्यंजन वाला जो है उससे ना कनेक्ट करके यहाँ पर कोई और ऑप्शन को टिक कर लीजिएगा, क्योंकि संधि के संदर्भ में आप जानते हैं संधि के तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि। तो आप कहेंगे स्वर जो है वो संधि जो है इसी का भेद हो जाएगा। वैसे अगर देखा जाए तो आपका यहाँ पर वर्ण भी सही हो सकता है, क्योंकि संधि को हम इतना प्रायोरिटी ना भी दें तो वर्ण के भी आपके भेद होते हैं। कौन-कौन से? तो आप कहेंगे वर्ण के भेद होते हैं स्वर और व्यंजन, तो उस आधार पर भी एज इट इज स्वर यहाँ पर हो सकता है। तो स्वर किसका भेद है उसको आप वर्ण से भी जोड़ सकते हैं, संधि से भी जोड़ सकते हैं, पर संधि में एक यहाँ पर शर्त ये हो सकती है कि संधि के साथ-साथ यहाँ पर लिखा भी प्रश्न में हो कि स्वर संधि किसका भेद है, पर उससे तो आप डायरेक्ट पहचान ही जाएँगे कि ये संधि का ही भेद होगा। तो इसलिए यहाँ पर दोनों ही ऑप्शन अपनी जगह सही हो सकते हैं। पर वैसे अगर देखा जाए तो वर्ण के भेद में हम स्वर व्यंजन को ही देखते हैं, इसीलिए मैंने दोनों ही चीज़ें आपको जो है वो बता दी। बाकी स्वर जो है उसके भी भेद होते हैं, मूल स्वर होता है, संयुक्त स्वर होता है, और मूल स्वर जो है उसके भी भेद होते हैं, उसमें ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर, प्लुत स्वर, वो सारी चीज़ें मैंने काफ़ी बार आपको बताई हैं, उसके अंतर्गत वो चीज़ें पता होनी चाहिए। व्यंजन के भी प्रकार होते हैं, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, ऊष्म व्यंजन, तो वो तो सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर आप देखिए तो वर्ण और संधि में वैसे अगर देखा जाए तो ये प्रश्न आपका यूपी टेट का जो अपर प्राइमरी वाला सेक्शन है, यानी जूनियर वाला पेपर है, वहाँ पर ये प्रश्न पूछा गया था। तो वहाँ पर आंसर में संधि ही सही दिया गया था, पर वर्ण भी यहाँ पर ऑप्शन सही हो सकता है। चलिए देखते हैं हमारा अगला प्रश्न है, अत्याचार शब्द में उपसर्ग कौन सा होगा? बड़ा आ, अत, अति या फिर अत्यु, इस प्रकार से चार ऑप्शन है। बताना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा। अत्याचार शब्द में उपसर्ग।
तो चलिए बात करते हैं आंसर की। तो आप क्या कहेंगे, यहाँ पर अति उपसर्ग है, अति प्लस आचार, इस टाइप से आपका ब्रेक होगा। तो आपसे अगर यहाँ पर उपसर्ग ना पूछकर मूल शब्द पूछ लिया जाता तो आप क्या कहते हैं, आचार आपका यहाँ पर मूल शब्द है। क्योंकि प्रश्न पूछने का तरीका थोड़ा सा बदलने भी लगा है तो आपसे मूल शब्द भी पूछा जा सकता है। अगला देखते हैं आपका कि जब छात्र शिक्षक की भाषा का अनुकरण करें तो उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? ये समझिए प्रश्न में कि शिक्षक की भाषा का अनुकरण छात्रों को करने को कहा जा रहा है तो उसे अनुकरण का सिद्धांत कहेंगे, क्रियाशीलता का सिद्धांत कहेंगे, प्रयत्न का सिद्धांत कहेंगे या फिर अभ्यास का सिद्धांत। और वीडियो पसंद आए तो सभी लोग वीडियो को लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा, आपके एक लाइक से मुझे ही मोटिवेशन मिलता है। इसी प्रकार अच्छे अच्छे प्रश्न मैं आपको आगे भी प्रैक्टिस कराता रहूँ और प्रैक्टिस ही मेन सारी चीज़ें हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतने ही अधिक से अधिक टाइप के प्रश्नों से आप सामना करेंगे, उतनी अच्छी प्रैक्टिस होगी, उतने अच्छे नंबर आएंगे। तो सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। बात करते हैं चलिए आंसर की, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा। तो आप क्या कहेंगे कि अनुकरण का सिद्धांत आपका बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा। जब छात्र शिक्षक की भाषा का अनुकरण करें तो उसी को हम अनुकरण का सिद्धांत कहते हैं। अगला ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, बहुत रिपीट होता है, अंबर पनघट में डुबो रही तारा घट ऊषा नागरी, इसमें कौन सा अलंकार है? यमक अलंकार, रूपक अलंकार, उपमा अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार। तो चार ऑप्शन में बताना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा। और चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो आप क्या कहेंगे इन चारों ऑप्शन में से आपका रूपक अलंकार बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा। और इसकी डेफिनेशन क्या होती है? जहां उपमेय में उपमान का निषेध रहित आरोप होता है या उपमेय और उपमान को एक ही रूप कह दिया जाता है, वहां आपका होता है रूपक अलंकार। तो अंबर पनघट में डूब डुबो रही ताराघट ऊषा नागरी, इसका एज it is आपको एग्जाम्पल भी बहुत जगह देखने को मिलता है याद करने के लिए। तो यहाँ जो अंबर है वो पनघट, ताराघट, ऊषा नागरी में उपमेय उपमान एक हो गए तो रूपक अलंकार है। अगला देखते हैं आपका उष्ण वर्ण आपसे जो है वो पूछा गया है। जल्दी से बताइए इन चारों ऑप्शन में कौन सा सही होगा। तो चार ऑप्शन में से चलिए बात करते हैं आंसर की। तो आप सभी जानते हैं उष्ण वर्ण कौन से होते हैं। तो पहला वाला आपका ऑप्शन शा शा सा वाला जो है सही हो जाएगा, और एक और होता है वो आपका हा भी होता है। तो ये आपके एग्जाम्पल तो याद रखेंगे ही रहेंगे। साथ ही साथ जिन व्यंजनों के उच्चारण में मुख से एक प्रकार की ऊष्म वायु की गर्माहट निकले उसे हम ऊष्म व्यंजन कहते हैं। ये डेफिनेशन भी आपके दिमाग में होनी चाहिए। और ये जो यारा लावा दे रखे हैं ये अंतस्थ व्यंजन जो है वो होते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि मेढक का तत्सम रूप जो है आपको बताना है।
बंदूक होता है या मुदुक होता है, मंडूक होता है या फिर मुष्टि होता है। इस प्रकार से चार ऑप्शन है, बताइए जल्दी से कि मेढक का तत्सम रूप क्या होगा। तत्सम तद्भव बहुत पूछे जाते हैं, तो जल्दी से चलिए बात करते हैं उत्तर की इन चारों ऑप्शन में से। तो आपका ऑप्शन तीसरा वाला मंडूक जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। एग्जाम्पल आपका ये हो गया, यानी तीसरा ऑप्शन। तत्सम कहेंगे किसको, तो आप कहेंगे कि जो शब्द संस्कृत भाषा के हिंदी में आए हैं और ज्यों के त्यों ही यूज हुए हैं, प्रयुक्त हो रहे हैं, उन्हें हम तत्सम कहते हैं। पहले मैंने ट्रिक से बताया था कि तत्सम में सम आ रहा है, सा सही संस्कृत याद रख सकते हैं, यानी कि संस्कृत के जब भी आपसे शब्द पूछा जाएगा तो यानी कि तत्सम के पूछा जा रहा है, तद्भव मतलब हिंदी, तो मंडूक आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला कह रहा है दिग्गज जो है इसका संधि विच्छेद बताइए, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा। दिग्गज का ऑप्शन वन, टू, थ्री या फिर फोर। तो ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से दिग्गज का कौन सा सही संधि विच्छेद होगा। चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो आप क्या कहेंगे, दिक प्लस गज वाला पहला वाला आपका ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इस चीज का ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर का होता है, साथ में हलंत भी होता है। तो दिग्गज का दिक प्लस गज होता है, यहाँ पर जो का होता है वो अपने ही वर्ग के तीसरे वाला वर्ड, क्योंकि का के बाद आपका आता है खा और खा के बाद आता है गा, तो अपना ही जो वर्ग होता है का वर्ग, का खा गा गा अंगा, उसका तीसरा वर्ड जो है इससे जो है आपका परिवर्तित हो जाता है। ये व्यंजन संधि के जो रूल रेगुलेशन होते हैं उनके अकॉर्डिंग होता है। तो यदि यहाँ पर यह पूछा गया होता कौन सा यहाँ पर संधि है, तो व्यंजन संधि है होगी आपकी, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं, गुप्त का विलोम आपको बताना है। भुक्त होगा, प्रकट होगा, मुक्त होगा, लिप्त होगा, इस प्रकार से चार ऑप्शन है। कौन सा जो है वो सही होगा। गुप्त का विलोम शब्द आपको बताना है। तो ऑप्शन वन टू थ्री या फोर में से आंसर की बात करते हैं तो आपका दूसरा वाला ऑप्शन प्रकट जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। आप क्या कहेंगे, गुप्त का विलोम प्रकट जो है आपका होता है, क्योंकि गुप्त का अर्थ क्या होता है, छिपा हुआ होता है, और प्रकट का क्या होता है, जो सामने होता हो, तो उससे ही आपको समझ में आ रहा है ये एक दूसरे के विपरीत हैं। अगला कह रहा है कि गांठ का पूरा मुहावरे का अर्थ जो है वो क्या होता है। दुकानदार होता है, लापरवाह होता है, ईमानदार होता है या फिर मालदार होता है। तो गांठ का पूरा मुहावरे के संदर्भ में आपसे पूछा गया है। तो ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से कौन सा सही होगा। चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो आपका ईमानदार जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। गांठ का पूरा पूरा मुहावरे का अर्थ होता है ईमानदार। अगला देखते हैं आपका प्रश्न जो कि कह रहा है कि लक्ष्य का अनेकार्थक शब्द जो है वो क्या होगा? नाम बल होगा, गति चाल होगा, निशाना उद्देश्य होगा या सही गलत होगा? तो अनेकार्थक शब्द आपको बताना है किसका? लक्ष्य का जो है आपको अनेकार्थक शब्द जो है वो बताना है। तो ऑप्शन 1 2 3 4 में से कौन सा जो है वो सही होगा? तो बिल्कुल आपका तीसरा वाला सही होगा, क्योंकि लक्ष्य का आप सभी जानते हैं, निशाना लगाना भी हम लक्ष्य को ही कहते हैं, तो उससे समझ में आ रहा होगा आपको। साथ ही साथ लक्ष्य आपका उद्देश्य भी तो होता है। जैसे आप ये जो शिक्षक भर्ती है जूनियर वाली, ये आपका क्या है? ये आपका एक लक्ष्य है, तो वो भी आपका एक उद्देश्य में भी तो आता है, तो वही आपका अनेकार्थी में भी जो है वो आ जाएगा। अगला कह रहा है कि सुधा का अनेकार्थक शब्द क्या होगा? तो चार ऑप्शन में से छाटिए, बताइए। अमृत पानी होगा, प्राण प्रियतम होगा, बादल बिजली होगा, सेना शक्ति होगा। इन चारों ऑप्शन में से सुधा का अनेकार्थक शब्द जो है वो क्या होगा? तो ऑप्शन 1 2 3 4 में से कौन सा सही होगा? चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो पहला वाला आपका ऑप्शन अमृत पानी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, सुधा का अनेकार्थक शब्द। अगला प्रश्न कह रहा है कि आंख का अंधा नाम नयन सुख लोकोक्ति का क्या अर्थ है, ये आपको बताना है। तो पहला कह रहा है कि आंख की रोशनी जाना, दूसरा कह रहा है कि नामकरण करना, तीसरा कह रहा है गुण के विरुद्ध नाम का होना, और चौथा कह रहा है संतुष्ट होना। अब पढ़ने से ही समझ में आपको क्लियर हो रहा है कि आंख का अंधा नाम नयन सुख का कौन सा जो है वो लोकोक्ति का सही अर्थ होगा। अब पढ़िए तो क्या कह रहा है कि आंख का तो अंधा है पर नाम नयन सुख रखा हुआ है, तो क्या है जस्ट अपोजिट, तो आंख की रोशनी जाना। मैंने यही चीज आपको समझाने का प्रयास किया था कि मुहावरे या लोकोक्ति में जो आपका प्रश्न में पूछा गया है अगर उसी से ही संबंधित ऑप्शन ही दे दिया जाए, जैसे आंख की बात की गई है और ऑप्शन में भी आंख की ही बात की गई कि आंख की ही रोशनी जाना, तो इस टाइप के ऑप्शन आपके सही होने के चांसेस बिल्कुल नहीं होते हैं। पर पढ़ लीजिएगा, पर नहीं होते हैं। इसी प्रकार नामकरण करना भी नहीं होगा, गुण के विरुद्ध नाम का होना ये आपका बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा, जिसे हम कहते हैं आंख का अंधा नाम नयन सुख, और संतुष्ट करना भी नहीं होगा। अगला देखते हैं आपका प्रश्न जो कि कह रहा है कि शब्द और विलोम की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है आपको बताना है, तो यानी कि गलत आपको इनमें से जो है वो छांटना है। तो जल्दी से छांटिए। लोलुप संतुष्ट दे रखा है, क्या इसका ये विलोम होता है? विश्लेषण का विवेचन दे रखा है, यौवन का वार्धक्य दे रखा है, और इसी प्रकार आपका एकांकी जो है उसका सर्वांगीण दे रखा है। तो आपको बताना है शब्द और विलोम की दृष्टि से इसमें से कौन सा विकल्प जो है वो सही नहीं है।
तो चलिए बात करते हैं फिर आंसर की। ऑप्शन 1 2 3 4 में से तो आपका आंसर जो है वो दूसरा वाला सही होगा, जो कि कह रहा है विश्लेषण का विलोम विवेचन। तो आप कहेंगे विश्लेषण का विलोम विवेचन नहीं होता है, संश्लेषण होता है। तो बस यही आपका जो है वो ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि आपसे प्रश्न में नहीं जो है वो पूछा गया था। बाकी भी एक बार देख लीजिए, लोलुप का विलोम संतुष्ट होता है, यौवन का विलोम वार्धक्य होता है, एकांगी का जो है विलोम सर्वांगीण होता है। अगला देखते हैं प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है, यहाँ पर आपको बताना है। ऐसे ही प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे जूनियर के सुपर टेट में। Junior Aided Vacancy भी आप इसे कह सकते हैं, क्योंकि साधारण प्रश्न आपको नहीं देखने को मिलेंगे, तो इसी टाइप के होंगे कि ये चार चार ऑप्शन में भी आपसे अलग-अलग चीज़ें पूछी गई होंगी। तो बताइए, अन्योन्य परस्पर ये पूछा गया, इनमें से कौन सा विकल्प सही नहीं है? अन्योन्य परस्पर, कृति रचना, अन्यान्य और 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 कृति जो है वो निकृष्ट पुरुष। तो कौन सा विकल्प इनमें से सही नहीं है? कहीं ना कहीं आप देखेंगे तो समानार्थी के संदर्भ में ही लग रहा है। तो चलिए बात करते हैं आंसर की इन चारों ऑप्शन में। तो आपका चौथा वाला यदि बात करें, कृति जो है निकृष्ट पुरुष, ये वाला जो है वो बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि प्रश्न में पूछा था ना सही नहीं है, क्योंकि कृति का समानार्थक शब्द क्या होता है, तो निपुण होता है। तो यहाँ पर इसके साथ क्या आना चाहिए था आपका, निपुण आना चाहिए था। बाकी सभी समानार्थी अन्य ऑप्शन में दे रखे हैं, जैसे अन्योन्य का परस्पर होता है, कृति का रचना भी होता है। कहते नहीं कि इन जयशंकर प्रसाद की कोई कृति लिखी है, और ऐसी को दूसरे वाक्य में भी लिखा रहता है या दूसरे तरीके से भी लिखा रहता है कि जयशंकर प्रसाद की कोई रचना लिखी है, तो वही आपके समानार्थी होते हैं, समान अर्थ प्रकट करें। इसी प्रकार अन्यान्य का भी और और होता है, ये भी ध्यान रखिएगा, पर कृति की बात करें तो उसका निपुण होता है। अगला देखते हैं आपका, आयत हरि भजन को ओटन लगे कपास। तो ये मुहावरा दे रखा है, इसका आपको बताना है अर्थ जो है वो क्या होगा। उद्देश्य की प्राप्ति में असफल होना, ईश्वर भक्ति को छोड़कर व्यापार में लग जाना, या फिर हरि भक्ति जो है उसका मार्ग कठिन होना, या फिर किसी कार्य विशेष की उपेक्षा कर दूसरे जो है कार्य उनको थोड़ा सा उधर और कर देते हैं, करना जो है वो लिखा हुआ है, दूसरे कार्य जो है उनको करना। तो आपको बताना है कि आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, इसका मुहावरे का अर्थ जो है वो क्या होगा। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो आपका आंसर यही चौथा ही बिल्कुल सही होगा कि किसी कार्य विशेष की उपेक्षा कर दूसरे कार्य को करना, कि मतलब करने कुछ और आए थे, कर कुछ और रहे, आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, तो किसी कार्य विशेष की उपेक्षा करके दूसरे कार्य को करना, उपेक्षा मतलब कह सकते हैं उसको प्रायोरिटी ना देकर, इस टाइप से भी आप कह सकते हैं, तो दूसरे कार्य को करना, यही चौथा वाला आपका सही हो जाएगा। अगला देखते हैं प्रश्न, कि वाक्य और उसके भेद से संबंधित कौन सा जोड़ा यहाँ पर गलत है, ये आपको जो है वो बताना है। तो पहला कह रहा है कि जो प्रथम आएगा वो पुरस्कार पाएगा, तो ये आपका कह रहा है मिश्र वाक्य है, तो बताइए पहला है। दूसरा आपसे कह रहा है कि नेता ने भाषण दिया और चला गया, ये संयुक्त वाक्य के लिखा हुआ है। इसी प्रकार बच्चे नाश्ता करके विद्यालय गए, सरल वाक्य लिखा गया है। लक्ष्मी गई और सोफिया आ गई, ये सरल वाक्य लिखा है। तो आपको ये बताना है कि इन चारों में से कौन सा यहाँ पर गलत वाक्य के उदाहरण के सामने लिखा हुआ है। सामने ऑप्शन भी दे रखे हैं, इसलिए आपको छांटना है। तो ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से स्पष्ट आपको समझ में आ रहा होगा। उत्तर की भी बात कर लेते हैं तो चौथा वाला आपका ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चौथे में आप देख रहे हैं तो और यहाँ पर लगा हुआ है, और जब दो इस प्रकार से अलग-अलग से ये और योजक से जुड़ रहा होता है तो क्या वो सरल वाक्य होता है? तो आप कहेंगे नहीं, वो सरल वाक्य आपका जो है वो नहीं होता है। तो लक्ष्मी गई और सोफिया आ गई, ये वाक्य आपका कैसा वाक्य है? तो ये वाक्य आपका संयुक्त वाक्य है। इस चीज को भी ध्यान रखिए। तो आपका चौथा वाला यहाँ पर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि प्रश्न में आपसे गलत जो है वो पूछा गया था। बाकी सभी सही हैं, देख लीजिए मिश्र वाक्य में एक दूसरे पर डिपेंड होते हैं कि जो प्रथम आएगा वो पुरस्कार पाएगा, इस टाइप के तो होते हैं। संयुक्त में और हो गया उसी से ही होता है, जुड़े होते हैं दो इस प्रकार से, तो ये भी आपका संयुक्त वाला भी सही है और सरल वाक्य वाला भी जो है वो सही है। अगला देखते हैं, प्रश्न कह रहा है कि वाक्यांश के लिए एक शब्द से निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा गलत है, आपको बताना है। यहाँ पर भी देखिए आपसे गलत ही जो है वो पूछा गया है। तो पहला कह रहा है कि जो मनुष्य से दूर हो, उसके संदर्भ में पूछा गया है अमानुषिक होगा, यानी कि अनेक शब्दों के लिए एक शब्द के संदर्भ में यहाँ पर दे रखे हैं। दूसरा कह रहा है कि जो कम खर्च करने वाला हो, अपव्ययी। फिर है जिसका इलाज कठिन हो उसे कहते हैं दुसाध्य। और फिर जो इतिहास लिखे जाने के युग से पूर्व का हो उसे लिखा है यहाँ पर प्रागैतिहासिक। तो आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा जो है वो गलत है। तो देखिए कितने टाइप टाइप के प्रश्न हम देख रहे हैं। इसमें हमने पर्यायवाची देखे, इसमें हमने समानार्थी देखे, इसमें हमने विलोम भी देखे। अब देखिए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द भी देख रहे हैं। तो सारी चीजें मिक्स फॉर्म है। वीडियो को सभी लोग शेयर करते रहिएगा, लाइक करते रहिएगा। इसी प्रकार मैं आपको आगे भी बेहतरीन से बेहतरीन प्रश्न प्रैक्टिस कराते रहूं, तो लाइक करने में कोई भी कंजूसी नहीं करिएगा। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा। तो आप क्या कहेंगे? बिल्कुल कि जो कम खर्च करने वाला हो उसे हम अपव्ययी जो है वो नहीं कहते हैं, उसे हम मितव्ययी कहते हैं। मितव्ययी को ही हम कंजूस भी कहते हैं। तो मितव्ययी आपका इसका जो है वो सही होगा।
तो ध्यान दीजिए कि जो कम खर्च करने वाला हो उसे हम क्या कहते हैं, मितव्ययी कहते हैं। तो यही आपका ऑप्शन दूसरा वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि प्रश्न में गलत ही पूछा गया था। बाकी एक बात ध्यान रखिए कि जो मनुष्यता से दूर हो उसे अमानुषिक कहते हैं, जिसका इलाज कठिन हो उसे दुसाध्य कहते हैं, और जो इतिहास लिखे जाने के युग से पूर्व का उसे प्रागैतिहासिक कहते हैं। अगला कह रहा है विराम चिन्ह। अब देखिए विराम चिन्ह भी हम यहाँ पढ़ लेंगे, तो सभी टाइप के प्रश्न प्रैक्टिस हो रहे हैं। विराम चिन्ह की दृष्टि से कौन सा वाक्य यहाँ पर आपको बताना है अशुद्ध है कि मैं क्या कहता, महक रागिनी श्वेता आदि भी आई, ये सब अब गाना गाएंगी। फिर इसी प्रकार तीसरा है कि नहीं कल मैं तुम्हारे घर नहीं आ सकूंगी, और चौथा है कि उसने पूछा तुम कहाँ थे। तो आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है, गलत, यहाँ भी अशुद्ध छांटना है, इस चीज को ध्यान दीजिए। कभी आप गलती ना करें तो आप चाहें तो इसको इस प्रकार से थोड़ा सा हाईलाइट करके वहाँ पर नीचे लाइन खींच सकते हैं, गोला बना सकते हैं कि प्रश्न में पूछा क्या गया है। तो ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से कौन सा यहाँ पर गलत है, अशुद्ध है। चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो आप कहेंगे तीसरा वाला लिखा है ना कि नहीं कल मैं तुम्हारे घर नहीं आ सकूंगी, ये वाला आपका विराम चिन्ह की दृष्टि से अशुद्ध है। इसका शुद्ध रूप क्या हो जाएगा, नहीं, फिर कॉमा लगेगा, नहीं के बाद कॉमा लगेगा, फिर कल मैं तुम्हारे घर नहीं आ सकूंगी। तो ये जो कॉमा लगने के बाद यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा भी लगेगा, क्योंकि यहाँ से लेकर के पूरा वहाँ तक नहीं से पूरा जो है वो कंप्लीट होगा। ये आपका तीसरा वाला इसीलिए विराम चिन्ह की दृष्टि से अशुद्ध है। नहीं के बाद वैसे आप देख रहे हैं थोड़ा सा फुल स्टॉप आ रहा है, तो इसीलिए देखिए यहाँ पर कॉमा तो लगेगा ही, उससे ही आपको समझ में आ रहा था कि यहाँ पर जो है वो अशुद्ध दे रखा है। देखते हैं हमारा अगला लोकोक्ति और, और ये हमारा जो है इस वीडियो का लास्ट प्रश्न होगा। सभी प्रश्न हमने इस वीडियो के देख लिए हैं और इसके बाद एक प्रश्न हम आपसे भी जो है वो पूछेंगे। तो प्रश्न देख लेते हैं पहले, लोकोक्ति और उसके अभिप्राय का कौन सा जोड़ा गलत है आपको बताना है, तो इसमें गलत आपको छांटना है। पहला कह रहा है कढ़ाई से गिरा चूल्हे में पड़ा, जिसका लिखा हुआ है एक आपत्ति से छूट कर दूसरी विपत्ति में पड़ना। ध्यान ये रखिएगा गलत यहाँ पर प्रश्न में पूछा गया है। दूसरा कह रहा है कि घी भी खाओ और पगड़ी भी रखो, इतना खर्च करो कि इज्जत भी बनी रहे, ये दूसरा हो गया। तीसरा है ओस चाटे प्यास नहीं बुझती, इसमें लिखा है कि बड़े काम के लिए विशेष प्रयत्न की जरूरत होती है। और चौथा कह रहा है काठ की हांडी जो है वो बार बार चूल्हे पर नहीं चढ़ती, तो काठ की हांडी बार बार जल जाती है। तो इस प्रकार से चार आपको दे रखे हैं, तो बताना है आपको इन चारों ऑप्शन में कौन सी लोकोक्ति का अर्थ जो है वो गलत है। चलिए बात करते हैं उत्तर की इन चारों में। तो चौथा वाला आपका बिल्कुल गलत है, और मैंने पहले ही कहा था कि जो भी आपको मुहावरे या लोकोक्ति में दे रखा हो, जैसे यहाँ पर काठ की हांडी की बात की गई है और इसके अर्थ में भी अगर वही बात करी जाए, काठ की ही हांडी की ही बात कर ली जाए, तो वो गलत होता है। अधिकतर ऐसा पाया गया है, क्योंकि जो अर्थ होता है एक्चुअल में थोड़ा सा वो अलग निकलता है। जैसे ओस चाटे प्यास नहीं बुझती, तो अर्थ देखिए इसका, ये जो लिखा है इससे अर्थ अलग निकलेगा कि बड़े काम के लिए विशेष प्रयत्न की जरूरत होती है। तो ये भी एक थोड़ा सा तरीका अच्छा होता है पहचानने का। आप ये भी ध्यान रखिए कि ये भी सब सही है कि घी भी खाओ और पगड़ी भी रखो, यानी इतना खर्च करो कि इज्जत बनी रहे। और पहला भी ध्यान रखिएगा कि कढ़ाई से गिरा चूल्हे में पड़ा, यानी एक आपत्ति से छूट कर दूसरी विपत्ति में पड़ना। तो सभी प्रश्न हमारे इस वीडियो को समाप्त हुए। अब एक प्रश्न आपके लिए भी, पर वो प्रश्न देखने से पहले वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो, इतने अच्छे अच्छे प्रश्न आपको प्रैक्टिस कराए तो एक लाइक तो आपका वीडियो पर बनता ही है। साथ ही साथ चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके भी आप जुड़ जाइएगा, ताकि आगे आने वाला कोई वीडियो आपसे मिस ना हो। टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, सर्च करके भी जुड़ सकते हैं। अब आपके लिए प्रश्न, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं, तो प्रश्न हम पूछ रहे हैं रचना से संबंधित, और रचना आपकी है भक्तमाल। भक्तमाल जो है इसके रचनाकार आपको जो है वो बताना है। रचनाकार, पहला ऑप्शन है आपका नाभादास, दूसरा ऑप्शन है आपका केशवदास, तीसरा ऑप्शन है आपका विष्णुदास और चौथा ऑप्शन है आपका सुंदरदास। तो नाभादास, केशवदास, विष्णुदास, सुंदरदास, इन चारों ऑप्शन में कौन सा सही होगा? सभी लोग अपना आंसर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके बताइएगा। इसका जो आंसर होगा वो नेक्स्ट वाले वीडियो में हम देखेंगे भी, साथ में और भी इसी प्रकार बेहतरीन से बेहतरीन प्रश्न हम आपको प्रैक्टिस जो है वो कराएंगे। लाइव टाइमिंग जिनको नहीं पता है तो ये जो वीडियो देख रहे हैं वो हम देख रहे हैं शाम के 8 बजे, और एक और लाइव टाइमिंग है करंट अफेयर के लिए, जो कि सामान्य ज्ञान, समसामयिक घटनाएं सभी के लिए वो कॉमन विषय है, इसलिए वो लाइव टाइमिंग हम देख रहे हैं दोपहर के 3 बजे। तो लाइव आकर भी वीडियो आप देख सकते हैं। तो आज के वीडियो में फिर इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ। धुआंधार प्रैक्टिस करेंगे, तो सभी लोग लाइव टाइमिंग जो है उस पर आ जाइएगा। चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, thank you for watching.